एक महत्यपोर्ट सीट साण में मुख मुख मुगाबला राजीव परताप रूडी और आरजेटी के चंद्रिका राय के बीच हो रहा है और राजीव परताप रूडी ने लालू फरिबार से 30 साल पुरानी अपनी चुनावी लडाई के बारे में एक्स्क्लूसिब भाचीत में हमारे बिहार के बेरोचीफ अब शेयर चंद्रा से की है सुनिये क्या कुछ गहा हमारे साथ न्यूज वर्ड इंडिया पे राजीव परताप रूडी और उनकी पूरी फैमिली मौझूद है जो कि छपरा के अमनौर में इस वक्यू में रख करके आपने वोट कास्ट करने को आई है राजी परताप रूडी सारन से उमिदवार है भाचपा की हम बात करेंगे रूडी जी से पूरी जी पिछले तीन दश्कों से लालू प्रशाद और उनके परिवार से आप इस सीट पे कॉंटेस्ट कर रहे हैं इस बार का ये ये बहुत अच्छा सवाल आप नहीं किया बहुत तो कुई इस बात की जानकारी नहीं है और ये थोड़ा सा कष्ट में होता है कि जो लोग देहाद से ये पटना से बाहर है उनको मैं मैं गाव में नहीं देखता हूँ और मुझे लगता है कि ये पहली बार है और इस बात के लिए अगर सीधा तोर पर मैं किसी को धन्यवाद देना चाहूँगा पुदेश के पधार मंत्री नरहिंदर मोधी जी को सोशल मीडिया का बड़ा इंपक्ट है तो मेरी जीवन का हर शन देहाद का दुनिया देखता है और मैं समस्ताथ बहुत बड़ी कामियाभी और ये लालू जी के हां लड़ना उनके खिलाफ लड़ना उनके परिवार से ल किन बात कुन किन मुद्दों को लेकर क्या आपा रही है क्या आपके दिमाग में हैं मैं कोई मुद्द लेकर नहीं हूँ मैं पहली बार वोट करने आई हूँ में लिए अलग एक्सपीरिंस और टुगेदर है यह राजी परताब की रूड़ी की फैमिली एक्स्लसिफ हमसे बात कर रही थी जो इस वक्त जो है चपरा के अमनौर पॉलिंग स्टेशन पे अपने परिवार के साथ क्यों में लग करकर वोटिंग करने आए हैं मुद्दा नरिंदर मुदी है नरिंदर मुदी की लहर और यहां का स्थानिय मुद्दा भी कहीं ने कहीं आज के चुनाओं में बड़ा ही महत्वपुन रोल प्ले कर रहा है अम नौर से अपने कैमरामेन अनन्द कुमार के साथ मैं अभी शेक चंद्रा न्यूस वर्ल इंडिया